आसलाम लेकम स्टूडेंट्स आज हैं हम इंग्लिश प्रोग्रेसिव का यूनिट 4 स्टार्ट करेंगे पेज नेमबर आप खुलेंगे 20 राइड नग्लास वर केंड़ अन देट अन देट आप अस पेज अपकेज जी तो लेट स्टार्ट इट यूनिट 4 हैं इंग्लिश स्प रिड़ डायलोग और आंटर देट विश्चेंट्स विच मिल इस मिस्टर बर्की गोंग तो हैं ठीक है मिस्टर बर्की जो है वह कौन चा खाना खाने जा रहे हैं तो इस क्वेश्चन का यह डायलोग पढ़के हमने आंटर करना है मिस्टर बी आएव मेड पॉट अफ टी नद्या। वोट वस का सालमाइव पॉट वट इस मिसस पी हम बढ़के ट बाक्री हम लग चाल मिलक को यह ऑन्स खुग टि बग टायलोग भीस किवट थूट्टीं का यह डिक ज़ूट इस का दू प्र यहा लग एएव भीको खोगuste Tunicius ओन का बेक फॉम एस्ट्रेलिया मिस्स बी अराइब फॉम लास नाइट ही इस तिल स्लीपिंग आइल गो एंड वेक हिम अपना ओ ठीक है तो मिस्स बर्की जो है वो किचन में नाश्ता बना रही है उन्हों नादियों से पूछा है कि आप चाह कैसे लेंगी शी टोल हर डाइट के व तो शी टोल डाइट के वो रात को आगे थे सो रहे हैं अभी मैं उनको जगाने जा रही हूं ताकि वो अपना नाश्ता कर लें तो विच मील इस मिस्टर बर्की गोईंग तो हैव सो ही इस गोईंग तो हैव इस ब्रेकफास्ट ठीक है बाज आते हैं इसके एक्साइस टू क पाइड एंटो अफ जो भी यूज करते हैं घर में आप उसको टिक कर लें वैदर ग्रीन ढर्टी है यह मिल्क्शूगर टी है पैकिट अफ टी टी ती बैग तो यहाँ पे आप जिसको भी यूज करते हैं वो आप टिक कर लेंगे यहाँ पी नोने को किया हुं exercise 3 को आप cross कर देंगे next page पे आज देंगे page number 21 है unit 4 lesson 2 same आप class work and date लिखेंगे many words have come into English from other languages including Urdu most of these are words that you already know match the words to their meanings ठीक है अब हमने words को उनके meaning से मिलाना है सबसे पहला है bungalow bungalow क्या है a house on one level ठीक है वो उन्होंने पहली match किया इसके बाद हम करेंगे chutney को chutney क्या होता है chutney is a spicy sauce made from fruits or vegetables ठीक है fruits or vegetables से बने ओली sauce को हम chutney कहते है shampoo क्या है a liquid that you use to wash your hair bit a neat neat matching करनी है आपने जंगल क्या है a thick forest in a hot wet country उसके बाद है haki a green brown और yellow brown color punch क्या है punch a drink made from five different fruit juices ठीक है उसके बाद विरंडा है विरंडा क्या है a platform at the side of a house with roof and floor but no walls ठीक है open place होती है roof होता है लेकिन walls नहीं होती that is called विरंडा पजामा क्या है a loose jacket and trouser that you wear in bed that is called pajama उसके बाद हमारी exercise 2 है complete the text with words from exercise 1 exercise 1 में जो हमारे words है इनको use करके हम इसको fill करेंगे one evening riot skip kipling was staying in the jungle he was sitting at a table on the dash veranda outside his dash bungalow eating a dish of lamb curry and mango dash mango chutney and drinking a glass of dash punch he was wearing old dash hockey trousers sandals and a shirt ठीक है हाक ही हमने किया था यहां पर green brown और yellow brown color तो color trouser है उसके बाद है copy and complete Cyrus letters to Sandra hello it's an evening यह भी हम वही words लेंगे it's evening and I am sitting on the veranda wearing my pajamas and drinking a glass of punch there is nobody else outside my sister has gone to shampoo her hair my grandparents bangalore is on the edge of the jungle so lots of wild animals walk around the house at night ठीक है उसके बाद आ जाते हैं exercise 4 की तरफ pruland nouns ending in OS and OES ठीक है pruland nouns जो हैं वो OES और OES पेंड होती है अब हमने क्या करना है कि इनको separate करना है इन दोनों words को ठीक है words that end with OS and words that end with OES तो यह हमारे पास word bank है यहां से हमने इनको अलग करना है first रा फोटो जोने लिखा हुए बाकी हमारे पास piano and radios पाकी है बाकी इसमें जो बच जाते हैं वो OES वले हैं वो हम क्या करेंगे second में लिखेंगे बफैलोज हीरोज वोलकेनोज टुमेटोज मेंगोज इचोज पोटैटोज एंड बफैलोज चिक है यहां पे हमारा lesson 2 कम्प्लीट हो जाता है अब next page पे जो lesson 3 है that is geographic quiz page number 22 and 23 is for your homework that's it